नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 2 जनवरी 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के एडिटोरियल के बाद ही जो कल का एडिटोरियल है वो हो सकता है आपके लिए विनीत सर बनाए, क्योंकि मैं कहीं ट्रेवल कर रहा हूँ, रास्ते में होऊंगा तो नहीं बना पाऊंगा। परसों से यानी कि 4 जनवरी सुबह से जो पुराना फॉर्मेट था एडिटोरियल और करंट अफेयर्स एक साथ आते थे, वो वाला मैं सुबह 10-11 बजे तक आपको अपलोड करके अवेलेबल करवा दूंगा। तो बीच के जो 7-8 दिन थे इसमें एडिटोरियल अलग आया, करंट अलग आया। आज मैं एडिटोरियल सुबह सुबह डाल रहा हूँ, 1-2 घंटे बाद करंट आपको विनीत सर अवेलेबल करवा देंगे। कल ओवरऑल विनीत सर वीडियो डालेंगे और परसों से मैं ऑन ट्रैक करंट अफेयर्स और एडिटोरियल की कंबाइंड वीडियो आपको अवेलेबल करवाना शुरू कर दूंगा। चलिए आज के एडिटोरियल में देख लेते हैं कौन-कौन से आर्टिकल्स डिस्कस करने वाले हैं। तो भैया टोटल मैं आपके साथ यहाँ पे 6 आर्टिकल्स डिस्कस करूंगा। एक तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यहाँ पे रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के एक प्रोटोटाइप को डेवलप कर रहा है। ये प्रोटोटाइप क्या है, कितना सही है, कितना गलत है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर India's dilemma in an Asian century, overall आगे आने वाले समय में ये जो दुनिया होने वाली है ये यूनिपोलर होने वाली है, मल्टीपोलर होने वाली है, ये दोनों ही सिचुएशंस इंडिया के लिए कैसे खतरनाक हो सकती हैं और क्या इंडिया सच में एक एशियन सेंचुरी चाहता है। ऑब्वियस सी बात है, इस एशियन सेंचुरी में सबसे डोमिनेंट प्लेयर अगर कोई होगा तो चाइना होगा। इस कंटेक्स्ट में इंडिया के क्या डायलेमास हो सकते हैं, इसके बारे में हैप्पी मैन जैकब साहब बात कर रहे हैं। फिर रिसेंटली स्मॉल सेविंग स्कीम्स के रिस्पेक्ट में कुछ रेट चेंजेस किए गए हैं। ओवरऑल जो 12 स्मॉल सेविंग स्कीम्स है इसमें कितने में क्या-क्या रेट हाइक की गई है, उससे कितना इंपैक्ट आएगा, इसके बारे में एक आर्टिकल है, इसको देखेंगे। फिर भाई लूला डी सिल्वा ब्राजील के अंदर लीडरशिप में आ गए हैं, लेकिन लीडरशिप में आने के बाद भी जेयर बोल्सोनारो ने जो कुछ भी किया है उसको अप डाउन करना, उसको अनचेंज करना, मतलब उसको चेंज करना काफ़ी मुश्किल होने वाला है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर 1962 से लेके अब तक में इंडिया और चाइना की जो रिस्पेक्टिव पोजीशन है मिलिट्री के रिस्पेक्ट में कहाँ पहुंच चुकी है, इसको लेके एक आर्टिकल है, इसको देखेंगे। और जो अगला आर्टिकल है the north south divide in West Bengal, ये जो गोरखा लैंड पॉलिटिक्स है ये किस प्रकार से वेस्ट बंगाल को एक नॉर्दर्न स्टेट और सदर्न स्टेट में तोड़ सकती है, इस रिस्पेक्ट में क्या पॉलिटिक्स चल रही है, इसके बारे में कुछ बात की गई है। तो कुल मिला के 6 व्यू पॉइंट्स मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे आपके साथ जुड़ने की कोशिश करता हूँ, Telegram Group पे आपको लेक्चर की PDF और नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस लेक्चर को शेयर करें दोस्तों, जितना ज़्यादा आप इस लेक्चर को शेयर करोगे उतना ही यूट्यूब के एल्गोरिथम इस पर्टिकुलर लेक्चर को प्रमोट करेगी। चलिए पहला article I S and Ness, higher turnout is worth striving for but not without adequate and sufficient safeguards. देखिए जैसे जैसे जगहें बदलती हैं, रीजनल वेरिएशंस के साथ साथ डेमोग्राफिक ट्रेंड्स और इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी भी बदलती है। फॉर एग्जांपल मुंबई के अंदर जो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है वो उत्तर प्रदेश के इटावा शहर में आपको नहीं मिल सकती।
समझ गए? तो मतलब कुल मिला के जगह बदलने के साथ साथ वहाँ पे कितनी वर्केबल पॉपुलेशन है, किस एज ग्रुप के लोग रहते हैं, वो डेमोग्राफिक ट्रेंड बदलता है, साथ साथ इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी जो उस जगह पे अवेलेबल है वो भी बदलती है। अब इंडिया के अंदर हाई रेट ऑफ माइग्रेशन है। हम यहाँ पे एक्सटर्नल माइग्रेशन से ज़्यादा इंटरनल माइग्रेशन की बात कर रहे हैं। इंटरनल माइग्रेशन मतलब हमारे देश के अंदर ही एक जगह से दूसरी जगह जो लोग शिफ्ट होते हैं। तो 2001-11 से लेके अगर अब तक में देखा जाए, इनफैक्ट अगर आप 2001 के डाटा को 2011 से कंपेयर करोगे तो 2011 में माइग्रेंट्स 2001 के कंपैरिजन में दुगने थे। तो इस कंटेक्स्ट में देखो तो इस बात के पूरे चांसेस हैं कि बिहार में रहने वाला कोई इंडिविजुअल हो सकता है मुंबई में नौकरी कर रहा हो, या राजस्थान में रहने वाला कोई इंडिविजुअल हो सकता है मध्य प्रदेश रिलोकेट हो गया हो नौकरी के लिए। इस प्रकार के बहुत से एग्जाम्पल्स आपको देखने को मिलेंगे। अब इस केस में मान लीजिए मैं हूँ लखनऊ का और मेरी भाई जो आपके लोग कर्म भूमि है वो है बम्बई। भैया मुझे बम्बई में रह के नौकरी करनी है, बट मैं लखनऊ का। अब लखनऊ में मान लो इलेक्शन होता है, वोटिंग होती है। अब अगर मुझे वोटिंग में वोट डालना है तो मुझे ट्रेन पकड़ के जाना पड़ेगा लखनऊ। तो ट्रेन पकड़ के जाने के लिए 24 घंटे का समय लगेगा। तो क्या मेरे पास 24 घंटे हैं? ठीक है ना। अब वैसे तो इलेक्शन वाले दिन छुट्टी होती है, बट यूपी में जब इलेक्शन हो रहे हैं जरूरी नहीं उसके लिए मुंबई में छुट्टी हो। तो मैं यूपी में हो रहा है इलेक्शन के लिए मुंबई में छुट्टी नहीं होगी तो मुंबई से छुट्टी लेके फिर यूपी में जाऊँ ट्रेन की 24 घंटे की जर्नी करके, तो वो मेरे लिए थोड़ा भारी पड़ेगा। अगर फ्लाइट पकड़ी तो और जेब पे भारी पड़ेगा। तो मेरे जैसे बहुत सारे लोग सोचेंगे कि यार छोड़ो, वोट नहीं डालते हैं, काफ़ी महँगा पड़ रहा है। तो इस कंटेक्स्ट में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक नया प्लान प्रपोज किया है, जिसके चलते रिमोट वोटिंग को फैसिलिटेट किया जाएगा डोमेस्टिक माइग्रेंट्स के लिए। इसके लिए एक रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रोटोटाइप भी यहाँ पे प्रेजेंट किया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज को इनवाइट किया है 16 जनवरी को, और 16 जनवरी के दिन इलेक्शन कमीशन इस प्रोटोटाइप को अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज के सामने प्रेजेंट करेगा कि हाँ भाई देखिए हम ये कुछ ऐसा लेके आ रहे हैं। अच्छा, ये जो particular remote electronic voting machine है ना, इसके बारे में बताया जा रहा है कि इसको एक जगह रख दो बस, और उस एक जगह से साइमल्टेनियसली बहत्तर अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में होने वाले जो वोटिंग है उसके रिस्पेक्ट में आप वोट पोल कर सकते हो। समझ गए? मतलब मान लो उत्तर प्रदेश में वोटिंग हो रही है, ठीक है ना। अब उत्तर प्रदेश की अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में वोटिंग हो रही है, 400 से ज़्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं। मैं मुंबई में हूँ, मेरे जैसे और भी बहुत सारे लोग उत्तर प्रदेश के आए हुए रहे होंगे। तो एक पर्टिकुलर वोटिंग मशीन में जाके मैं और अलग अलग कैंडिडेट्स जो कि अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी के होंगे यूपी के, मैक्सिमम बहत्तर कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोग एक ही वोटिंग मशीन में जाके अपना वोट कास्ट कर सकते हैं रिमोटली। इस प्रकार की कोई टेक्नोलॉजी यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया लेके आ रहा है और 16 जनवरी को अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज के सामने उसको प्रेजेंट भी कर रहा है, डिमॉन्स्ट्रेट भी कर रहा है।
ठीक है, यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट नोट सर्कुलेट किया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा, जिसमें लीगल, ऑपरेशनल, एडमिनिस्ट्रेटिव और जो भी टेक्नोलॉजिकल चैलेंजेस है उसके बारे में भी ब्यौरा दिया गया। अब इस कंटेक्स्ट में अगर आप इंडिया के वोटर पार्टिसिपेशन को दुनिया के वोटर पार्टिसिपेशन के साथ कंपेयर करोगे तो दुनिया के वोटर पार्टिसिपेशन के रिस्पेक्ट में इंडिया का voter participation one of the highest है, लेकिन उसके बावजूद भी इंडिया के हर तीन में से एक आदमी वोट नहीं डालता है। मतलब जो वोटर टर्नआउट होता है इंडियन इलेक्शंस में वो 66 से 67 परसेंट के बीच में होता है। मतलब में से तीन में से एक आदमी वोट नहीं डाल रहा है। फिर 2017 की इकोनॉमिक सर्वे ये बोलती है कि इंडिया के अंदर 14 करोड़ इंटरनल माइग्रेंट्स हैं और ये 14 करोड़ इंटरनल माइग्रेंट्स वोट नहीं डाल सकते, इनके पास काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, आप एक स्टेट में रह रहे हो, दूसरे स्टेट में वोटिंग हो रही है आपके होम स्टेट में, जाना आना इतना आसान नहीं होता है। तो अगर रिमोट वोटिंग की सुविधा दे दी जाए बहुत अच्छा होगा, लेकिन at the same point of time आप बहुत जल्दी में हरीडली कोई स्टेप नहीं ले सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट है इलेक्टोरल प्रोसेस की इंटीग्रिटी को मेंटेन करना, और ये रिसेंटली और ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो गया क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ऊपर इम्पार्शियलिटी न होने के चार्जेस लगाए गए। मतलब election commission of India ruling party के लिए पार्शियल हो रही है, कुछ इस प्रकार के इल्ज़ाम भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ऊपर लगे। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जिस इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के थ्रू वोट डलवाती है उसकी इंटीग्रिटी पे जल्दी कोई डाउट करता नहीं है, लेकिन फिर इस ईवीएम के अंदर आपने जिसको वोट दिया है, आप अपने वोट को रीचेक करना थोड़ा मुश्किल होता है। साइड से पर्ची निकलती है बट जल्दी इंसान इजीली चेक नहीं कर पाता है कि ईवीएम ने उसने जिसके लिए बटन दबाया है उसी को वोट मिला कि नहीं मिला। अभी इसी रिस्पेक्ट में एक ऐसी रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आप ला रहे हो जो कि नेटवर्क्ड होगी। अभी समझिए, जैसे फॉर एग्जांपल उत्तर प्रदेश में वोटिंग हुई, ठीक है ना, मोहनलालगंज कॉन्स्टिट्यूएंसी में वोटिंग हुई। अभी मोहनलालगंज कॉन्स्टिट्यूएंसी में बहुत सारे अलग-अलग पोलिंग बूथ होंगे, मान लो डेढ़ दो सौ पोलिंग बूथ है। हर पोलिंग बूथ पे जो ईवीएम रखी हुई है ना, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, वो नॉन नेटवर्क्ड है। नॉन नेटवर्क मतलब वो इंटरनेट वगैरह से कनेक्टेड नहीं है, ठीक है ना। लेकिन जब remote electronic voting machine use की जाएगी तो वो नेटवर्क्ड होगी, और नेटवर्क्ड जो भी ओवरऑल इंटरनेट से जुड़ी हुई चीज़ है उसके ऊपर हैकिंग और फिशिंग अटेम्प्ट भी हो सकता है। तो इस कंटेक्स्ट में इस प्रकार के अटेम्प्ट से बचाने के लिए क्या हमारे पास कोई एक्सपीरियंस है, क्या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के रिस्पेक्ट में हमने प्रॉपर डाटा सिक्योरिटी का जुगाड़ किया है? ये सब कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनको जवाब देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की क्रेडिबिलिटी पे इस समय पे सवाल उठाया गया है और इस समय पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को पब्लिक ट्रस्ट जीतना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खासकर वोटिंग जैसी चीज़ों में पब्लिक ट्रस्ट जीतना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और खासकर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ही जो पहले के ऑफिस बेयरर्स हैं उन्होंने ये बोला है कि आप रेजिडेंसी को डिफाइन कैसे करोगे? जैसे फॉर एग्जांपल मैं लखनऊ का हूँ, मुंबई में आ गया हूँ, तो क्या मुंबई में मुझे पूरी तरीके से रेजिडेंट स्टेटस मिल गया है? क्या मेरा डोमिसाइल मुंबई हो गया है? ऑब्वियस सी बात है, नहीं हुआ है। तो जब तक मेरा मोबाइल डोमिस मेरा डोमिसाइल मुंबई नहीं हुआ है, जब तक प्रॉपर रेजिडेंट स्टेटस मुझे मुंबई में नहीं मिला है, तब तक मैं कैसे अपने आप को मुंबई से सीधे सीधे रजिस्टर कर सकता हूँ लखनऊ में वोट डालने के लिए? कल की डेट में मान लो मैं मुंबई से कहीं और शिफ्ट कर जाता हूँ, राजस्थान शिफ्ट कर जाता हूँ। तो अगर आप इस प्रकार से रिमोट वोटिंग की सुविधा दे रहे हो तो आपको बहुत रियल टाइम में जो एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के मूवमेंट का अपडेशन है वो भी करना पड़ेगा और उसको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को वेरीफाई करना पड़ेगा, और ये अपने आप में आसान टास्क नहीं है। इसलिए ओवरऑल रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग जैसा सिद्धांत लाने से पहले कहीं ना कहीं इसके सारे फैसेट्स, इसके सारे बैकग्राउंड को खंगाल लेना चाहिए, तभी जाके हमें इस प्रकार का कोई प्रोग्राम लेके आना चाहिए। ठीक है भाई, अगली न्यूज़ पे आते हैं। स्मॉल सेविंग स्कीम्स, देखिए क्या है, फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2022-23, फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2022-23 मतलब 2022-23 फाइनेंशियल ईयर का आखिरी क्वार्टर, मतलब जनवरी, फरवरी और मार्च 2023 की बात हो रही है यहाँ पे। अब इस पर्टिकुलर क्वार्टर के लिए जो स्मॉल सेविंग स्कीम्स हैं उनका जो रिटर्न रेट है उसको बढ़ाया गया है 20 बेसिस पॉइंट से 110 बेसिस पॉइंट तक। मतलब बेसिस पॉइंट मतलब एक बेसिस पॉइंट बराबर होता है 0.01%, तो 0.2% से 1.1% बढ़ाया गया है यहाँ पे रिटर्न को। अब देखिए टोटल जो सेविंग स्कीम्स हैं, स्मॉल सेविंग स्कीम्स, वो हैं 12। इन 12 में से 8 स्मॉल सेविंग स्कीम्स के लिए रिटर्न रेट बढ़ाए गए हैं और in the range of 0.2 to 1.1% बढ़ाया गया। ठीक है, अच्छा इससे पहले वाला जो क्वार्टर था, इससे पहले वाला क्वार्टर मतलब अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 2022, उस पर्टिकुलर क्वार्टर में भी रेट्स बढ़ाए गए थे स्मॉल सेविंग स्कीम्स के, लेकिन केवल 5 स्मॉल सेविंग स्कीम्स के रेट बढ़ाए गए थे, वो भी 10 टू 30 बेसिस पॉइंट की रेंज में बढ़ाए गए थे, यानी 0.1 से 0.3% की रेंज में। और इस बार जो बढ़ाए गए हैं जनवरी, फरवरी, मार्च क्वार्टर के लिए, वो 0.2 से 1.1% की रेंज में बढ़ाए गए। अब खास बात दोस्तों यहाँ पे ये है कि जो 1.1% का हाइक है, जो सबसे ज़्यादा हाइक है, ये उन स्मॉल सेविंग स्कीम्स के लिए है जो 1 साल, 2 साल या मैक्सिमम 3 साल के लिए ऑपरेशनल है। तो मतलब जो सबसे ज़्यादा रेट हाइक दे रही है सरकार रिटर्न में, वो केवल उन पर्टिकुलर स्कीम्स के लिए दे रही है जिनका टाइम कम है। मतलब डेप्ट एडजस्टमेंट को सरकार तुरंत ही रिजॉल्व करना चाहती है, लंबे समय तक हाई इंटरेस्ट पे सरकार अपने ऊपर डेप्ट लेना नहीं चाहती। जबकि जो इंपॉर्टेंट स्कीम्स हैं जैसे कि national saving certificate, NSC certificate या फिर किसान विकास पत्र, केवीपी पत्र हो गए, इसमें जो ओवरऑल रिटर्न रेट बढ़ाया गया है वो केवल 20 बेसिस पॉइंट बढ़ाया गया है। और सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट है पीपीएफ, पब्लिक प्रोविडेंट फंड का नाम आपने जरूर सुना होगा। पब्लिक प्रोविडेंट फंड में मेरे आपके जैसे लोग पैसा इन्वेस्ट करते हैं, इसका रेट बढ़ाया नहीं गया है, इसको 7.1% पे रखा गया।
अब कुल मिला के ऑथर ये बोल रहा है कि यार पीपीएफ जैसी चीज़ का रिटर्न आप 7.1% रख रहे हो, वो भी तब जब इन्फ्लेशन 6% से ज़्यादा चल रहा है। क्या मतलब है? आप 7.1% का इंटरेस्ट दे रहे हो, 6.5% का इन्फ्लेशन चल रहा है, तो इफेक्टिवली तो 0.6% का इंक्रीमेंट हुआ ना साल में। तो एक्चुअली में अगर कोई रिटर्न रेट बढ़ाना चाहिए था तो पब्लिक प्रोविडेंट फंड का बढ़ाना चाहिए था, ये बोला गया यहाँ पे। फिर सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम जो है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम है, यहाँ पे भी जो रिटर्न रेट्स हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़े नहीं हैं। हालाँकि सरकार समय समय पर अपने आप को जस्टिफाई करती रहती है। जैसे अक्टूबर टू दिसंबर क्वार्टर था ना, तीसरा क्वार्टर था फाइनेंशियल ईयर 2022-23 का, उसमें पीपीएफ का return rate, effective return rate बताया गया 7.72% और सुकन्या समृद्धि स्कीम का बताया गया 8.22%। बट ओवरऑल ये रिटर्न्स बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इन्फ्लेशन ऑलरेडी 6.5% के आसपास चल रहा है। तो इस कंटेक्स्ट में जो छोटे सेवर्स हैं, स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं, इनका कॉन्फिडेंस इकोनॉमिक सिस्टम में बढ़ाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पीपीएफ में कौन इन्वेस्ट करता है? मेरे आपके जैसे इन्वेस्ट करते हैं लोग। मुकेश अंबानी थोड़ी ना पीपीएफ में इन्वेस्ट करेगा, जिसके पास मिलियंस या फिर आप कह लो लाखों डॉलर है, वो ओवरऑल इस प्रकार की स्कीमों में इन्वेस्ट नहीं करते। हम जैसे मिडिल क्लास लोग जो कि ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते, हाँ भैया महीने का 60,000 कमाया, उसमें से 20,000 रुपये बचा लिया, तो 20,000 रुपये जाके किसी स्मॉल स्केल स्कीम में लगा दिया। तो हमारे जैसे लोग इस प्रकार की स्कीमों में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो हमारे लिए प्रॉपर इंटरेस्ट रेट रिटर्न होना चाहिए, खासकर तब जब इन्फ्लेशन रेट लगातार 6% से ऊपर जा रहा है। इस कंटेक्स्ट में इस प्रकार के मिडिल क्लास के लोग ज़्यादा डिजर्व करते हैं, बट सरकार के स्मॉल सेविंग स्कीम के जो भी रिटर्न रेट है वो उसको जस्टिफाई नहीं कर रहे हैं। बस यही इस आर्टिकल में बताया गया। ठीक है भाई, फिर आ जाते हैं हैप्पीमैन जैकब साहब के इस आर्टिकल पे, India's dilemma in an Asian century. देखिए यहाँ पे क्या बताया जा रहा है। इंडिया के रिस्पेक्ट में हैप्पीमैन जैकब साहब बात करते हुए कह रहे हैं 2022 इंडिया के लिए एक मोमेंटस ईयर था पूरी दुनिया के लिए। अब 2022 अपने आप में बड़ा खतरनाक जियोपॉलिटिकली सिग्निफिकेंट साल था और 2023 उससे ज़्यादा होने वाला है। क्यों? क्योंकि भाई कहीं ना कहीं दुनिया में चेंजेस बहुत तेज़ी से हो रहे हैं और ये इंडिया के लिए अच्छी न्यूज़ नहीं है। अगर आप एशिया सेंट्रिक सेंचुरी की बात करते हो, वेल एंड गुड, बहुत सारे लोग बोलेंगे कि यार एशिया सेंट्रिक सेंचुरी इंडिया के लिए बहुत अच्छी है, क्योंकि हम तो एशिया के पार्ट है। बट प्रॉब्लम ये है कि जब एशिया सेंट्रिक सेंचुरी होगी तो वो ट्रू सेंस में मल्टीपोलर नहीं होगी। वहाँ पे ओवरऑल एक प्लेयर बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर सकता है और वो है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। और क्या हम कभी इस बात को बर्दाश्त कर सकते हैं, एज अ कंट्री इंडिया इस बात को बर्दाश्त कर सकती है कि पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना अकेला एशिया में डोमिनेंट बन के सामने आ रहा है? अफगानिस्तान से यूएस ने विड्रॉ कर लिया, चाइना का एग्रेसिव रोल हमें राइज हमें देखने को मिल रहा है, यूक्रेन वॉर चल रहा है। अब यहाँ पे बहुत मेजर पावर गेम्स चल रहे हैं। कहीं ना कहीं एशिया के अंदर जो कंट्रीज हैं उनको डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहा है रशिया, चाइना। बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं यहाँ पे, ईरान है, टर्की है, सऊदी अरेबिया है, इंडिया है। अब इन सारे प्लेयर्स के बीच में न्यू दिल्ली का क्या रोल है? भाई देखिए, न्यू दिल्ली ने अब तक कोई भी बहुत हाई रिस्क गेम नहीं खेला है। नई दिल्ली का सिंपल रूल क्या है? Simple foreign policy, status quoist foreign policy. हम कोई, आप कह लो, you know, बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चेंज के पीछे नहीं भागते हैं। हम चाहते हैं कि धीरे धीरे चीज़ें चेंज हो। एशियन सेंचुरी इंडिया को चाहिए, बट वो धीरे धीरे चाहिए, एकदम चेंज में नहीं चाहिए। क्योंकि समझिए, एकदम से चीज़ें चेंज होती हैं और किसी के फेवर में जाती हैं तो वो इंडिया के फेवर में नहीं जाएंगी, क्योंकि इंडिया अभी डेवलपिंग फेज में। अगर कल की डेट में एशियन सेंचुरी पूरी तरीके से आ जाती है, यूएस यूरोप की इंपॉर्टेंस बहुत कम हो जाती है, तो आप देखोगे कि उस एशियन सेंचुरी में जो मेजर रोल होगा वो किसका होगा? चाइना का होगा। इंडिया को कहीं ना कहीं सेकेंड फिडल प्ले करना पड़ेगा और वो इंडिया कभी नहीं चाहेगा। हम चाहते हैं ट्रू मल्टीपोलैरिटी, बट आज किस आप कह लो समय में ट्रू मल्टीपोलैरिटी नहीं होगी। रशिया, चाइना, जापान, इंडिया, बहुत सारी और पार्ट ताकतें हैं, ईरान, टर्की, सऊदी अरेबिया, इराक, ये सब कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म में अपने इन्फ्लुएंस को दुनिया में फैलाना चाहते हैं। जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट आज की डेट में बहुत बड़ी चीज़ है और इंडिया का जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट ये बोलता है कि जो शिफ्ट हो रहा है ना वो ग्रेजुअल हो, एकदम से इमीडिएट शिफ्ट ना हो। क्योंकि इमीडिएट शिफ्ट होगा तो चाइना बहुत हद तक राइज कर चुका है और चाइना अपने फर्स्ट वूमर एडवांटेज को कहीं ना कहीं कैपिटलाइज करेगा और इंडिया को साइडलाइन कर देगा। उसके साथ साथ अगर आप देखो तो यूएस चाइना के रिलेशंस खराब होते नजर आ रहे हैं। अब इस यूएस चाइना रिलेशंस के खराब होने में एक एंगल ये बनता है कि यूएस चाइना को साइडलाइन करे, जो कि अभी करता नजर आ रहा है। दूसरा एंगल ये बनता है कि चूंकि चाइना ने पूरी तरीके से रशिया को सपोर्ट नहीं किया है, तो यूएस और यूरोप मिलके कैसे ना कैसे करके चाइना को थोड़ा बहुत अपनी तरफ खींचे, तो उस केस में यूएस चाइना का एक ट्रेड एंगल बनता नजर आएगा। जर्मनी का जो चांसलर है ओलाफ शोल्स, वो कहीं ना कहीं चाइना जाने की तैयारी में है, चाइना के साथ मांडवली करके अपने रिश्ते अच्छे करने की तैयारी में है। तो उस केस में कहीं यूरोप और यूएस जैसी कंट्रीज के चाइना के साथ अगर रिश्ते सुधरते हैं तो इंडिया के कंसर्न साइडलाइन हो जाएंगे। अभी के लिए तो यूएस इंडिया को as a hedge against China इस्तेमाल कर रहा है, पर तब नहीं करेगा अगर यूएस चाइना के रिश्ते सुधर जाते हैं तो। और उस कंटेक्स्ट में भी अगर आप देखो नहीं भी सुधरते हैं तो भी इस समय पे यूएस ने यूक्रेन वॉर को लेके रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा रखे हैं। इस बात को लेके दुनिया भर की कंट्रीज एक अल्टरनेटिव ढूंढ रही हैं जिसको भी रशिया के साथ ट्रेड करना है। तो रशिया कहीं ना कहीं चाइना, इंडिया इस प्रकार की कंट्रीज को पुश कर रहा है अल्टरनेटिव ढूंढो। अब इस अल्टरनेटिव में अगर यूएस बेस्ड पेमेंट सिस्टम को हम इस्तेमाल नहीं करेंगे तो क्या हम युआन बेस्ड पेमेंट सिस्टम इस्तेमाल करेंगे? हम यूएस डॉलर छोड़ के चाइना की करेंसी में ट्रेड करने लग जाएं, क्या ये हमारे लिए सही होगा? ऑब्वियस सी बात है, नहीं होगा। तो यही सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही है। दिल्ली के सामने एक बहुत बड़ा डायलमा है।
इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में ज़रूर इंडिया का स्टैचर बहुत बड़ा है, लेकिन हम जो चेंज चाह रहे हैं वो बहुत ग्रेजुअल चेंज चाह रहे हैं, हम इमीडिएट चेंज नहीं चाह रहे। इंडिया हमेशा एक डेमोक्रेटिक, ऑर्डरली और रूल बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर की बात करता है, सिस्टमैटिक चेंजेस की बात करता है, ग्रेजुअल चेंजेस की बात करता है। और आज की डेट में जो चेंजेस हो रहे हैं वो ग्रेजुअल नहीं है। जो स्लो, पीसफुल और कंसेंशुअल ट्रांसफॉर्मेशन इंडिया की फॉरेन पॉलिसी चाह रही है वो नहीं हो रहा है। तो एकदम से अगर एशियन सेंचुरी आती है तो उस एशियन सेंचुरी में चाइना डोमिनेंट पार्टनर होगा। जो भी आपको डील्स देखने को मिल रही होंगी, चाइना वर्सेस यूएस देखने को मिल रही होंगी, उस कंटेक्स्ट में इंडिया को या तो यूएस की तरफ या चाइना की तरफ, यूएस की तरफ रहोगे तो चाइना से लड़ाई मोलोगे, चाइना की तरफ से रह नहीं सकते क्योंकि वो पाकिस्तान की तरफ है। तो इंडिया के लिए एशियन सेंचुरी में भी बहुत टफ क्वेश्चंस खड़े हो जाएंगे और वो हम चाहते नहीं हैं। जो हमारी मिडिल अप्रोच है, स्टेटस को इस अप्रोच है, उसी को हमें मेंटेन करना चाहिए और ओवरऑल धीरे धीरे करके अपने आप को ताकतवर करना चाहिए, जो कि हम करना। जैसे कि आप देखो, चाइना के बड़े कैरिज्मेटिक लीडर हैं जिन्होंने चाइना में एक बार को बोला था कि lower your head and bide your time, अपना सर नीचे करो, ताकत मत दिखाओ, धीरे धीरे अपने आप को ताकतवर करो। बताओ चाइना का वो कैरिज्मेटिक लीडर कौन है? वही अप्रोच इंडिया को अपनानी है। बिल्कुल शांत रहो, अपना सर नीचे रखो, बहुत ज़्यादा ताकतवर बनने की जरूरत नहीं। जब कोई सामने से भौंके या काटे तो ही जवाब दो, नहीं तो शांत रहो और चुपचाप से धीरे धीरे करके अपनी ताकत को दिखाओ, अपने आप को अंदर से स्ट्रांग करो। और टेक्निकली वही इंडिया इस समय पे कर रहा है। ठीक है भाई। फिर आ जाते हैं north south divide in West Bengal. West Bengal के अंदर एक डिफरेंट स्टेट की डिमांड की पॉलिटिक्स बढ़ रही है। दिसंबर 2022 के दूसरे हफ्ते में गोरखा जनमुक्ति मोर्चा के जो प्रेसिडेंट हैं बिमल गुरुंग, पहले तृणमूल कांग्रेस की तरफ थे, इन्होंने फिर से गोरखालैंड का मुद्दा उठा दिया। इनका नारा ये है कि दार्जिलिंग और कलिम्पोंग जो डिस्ट्रिक्ट है वेस्ट बंगाल की, इन दोनों को मिला के एक अलग स्टेट बना दो। तो दार्जिलिंग और कालिम्पोंग, ये जो दो डिस्ट्रिक्ट है वेस्ट बंगाल की, इनको काटो, एक अलग स्टेट बना दो। ठीक है, तो मतलब फिर से गोरखा जनमुक्ति मोर्चा ने दार्जिलिंग हिट में एक स्टेट, नए स्टेट की डिमांड की जो लहर है, इसको जगाने की कोशिश की। ठीक है ना भाई। और अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज के रिप्रेजेंटेटिव आए, जैसे कि हमरो पार्टी के चीफ अजय एडवर्ड्स आए, विनय तमांग आए, पहले ये तृणमूल कांग्रेस की तरफ थे। तो कहीं ना कहीं बहुत सारी अलग-अलग लोकल पॉलिटिकल पार्टीज मिलके चाह रही हैं कि वेस्ट बंगाल के नॉर्दर्न हिस्से से कालिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट और दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट अलग हो जाए, एक अलग स्टेट बन जाए। ठीक है भाई। लेकिन क्या तृणमूल कांग्रेस ये चाहेगी? ऑब्वियस सी बात है, तृणमूल कांग्रेस ये नहीं चाहेगी। तृणमूल कांग्रेस की पूरी वेस्ट बंगाल में सरकार है। अगर कोई इलाका अलग होता है तो वहां पे इलेक्टोरली चीजें तृणमूल कांग्रेस के लिए डिफीटिंग हो सकती है। कहीं ना कहीं बीजेपी भी नहीं चाहती कि वेस्ट बंगाल दो अलग-अलग हिस्सों में टूटे।
तो यहाँ पे रीज़न खंगाला जा रहा है कि इस प्रकार की डिमांड उठ क्यों रही है, दार्जिलिंग और कलिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट को वेस्ट बंगाल से अलग करने की बातें उठ क्यों रही है। एक तो यहाँ पे रीज़न है पॉलिटिक्स। पहले जो लीडर्स तृणमूल कांग्रेस में थे वो तृणमूल कांग्रेस से अलग हो गए, उन्होंने खुद की अपोजिशन की अपनी एक पार्टी बनाई। अब अपोजिशन की आप पार्टी बनाओगे तो आपको एक प्रॉपर सॉलिड एजेंडा चाहिए और अपना इलाका, अपना रीजन, अपनी एथनिसिटी के हिसाब से स्टेट होना, इससे बड़ा रीज़न क्या हो सकता है। तो कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स एक बहुत बड़ा रीज़न है। दूसरा एक बहुत बड़ा रीज़न दोस्तों ये भी है कि ओवरऑल बहुत से राज्यों में देखा गया है कि जो डेवलपमेंट होती है ना, वो किसी एक पर्टिकुलर इलाके में कंसंट्रेटेड होती है, वो हर तरफ प्रॉपर तरीके से इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होती। जैसे वेस्ट बंगाल के अंदर जो डेवलपमेंट रही है ना, वो कलकत्ता सेंट्रिक डेवलपमेंट रही है, और वेस्ट बंगाल की जो रिमोट डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जैसे दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट हो गई, कालिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट हो गई, वहाँ पे ओवरऑल इंडस्ट्रियलाइजेशन डेवलपमेंट के बेनिफिट्स और फ्रूट्स पहुँचे नहीं। तो जब कुछ बाहरी इलाके अंडर डेवलप्ड रह जाते हैं तो वो डेवलपमेंट की डिमांड करते हैं। अगर आप देखो आंध्र प्रदेश से तेलंगाना क्यों अलग हुआ, तेलंगाना की यही मांग थी कि आंध्र प्रदेश के मेन इंडस्ट्रियल रीजन्स में तो डेवलपमेंट हुआ, बट आप बाहर के इलाके को भूल गए, इंटीरियर इलाकों को भूल गए, तो उन इंटीरियर इलाकों वालों ने बवाल किया और तेलंगाना को आंध्र प्रदेश से अलग करवा दिया। कुछ यही बात वेस्ट बंगाल में भी उठ रही है कि भाई जब भी कहीं पे एक अलग स्टेट की बात होती है तो सिर्फ वहाँ पे पॉलिटिक्स रीजन नहीं होती, उस पॉलिटिक्स के नीचे एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, और ऑब्जेक्टिव ये है कि भाई वेस्ट बंगाल की सरकार ने ओवरऑल रीजनल डेवलपमेंट के बारे में उतना ध्यान दिया नहीं है। तो जो हिल में रहने वाले लोग हैं, दार्जिलिंग और कलिम्पोंग में रहने वाले जो लोग हैं, वो कहीं ना कहीं उतना डेवलपमेंट नहीं पा पाए हैं, तो अपने स्पेसिफिक डेवलपमेंट के लिए वो अलग स्टेट की डिमांड कर रहे हैं। और इससे पहले इस प्रकार की डिमांड पहले भी हो चुकी है, जैसे 1988 से 2012 तक दार्खे, दार्जिलिंग गोरखा हिल काउंसिल काम कर रहा था। फिर उसके बाद गोरखालैंड टेरिटोरियल एडमिनिस्ट्रेशन आ गया 2012 के बाद से। ये लोग लंबे समय से दार्जिलिंग हिल में रहने वाले लोगों के बेनिफिट की, ओवरऑल उनके फेवर की बात करते हैं, और उस फेवर में एक बड़ा क्लेम है अपना अलग राज्य। अब अपना अलग राज्य तृणमूल कांग्रेस देना नहीं चाहता, भारतीय जनता पार्टी देना नहीं चाहती। अब ये आएगा नहीं आएगा वो पता नहीं है। कल की डेट में ओवरऑल इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के लिए नॉर्थ बंगाल को साउथ बंगाल से अलग कर दिया जाए तो वो आपको पता है पार्लियामेंट से पास होके ही हो सकता है, उसमें क्या होगा नहीं होगा पता नहीं। मतलब कुल मिला के पॉलिटिक्स के अलावा किसी एक पर्टिकुलर रीजन का अंडर डेवलपमेंट भी बहुत बड़ी वजह होती है उस पर्टिकुलर रीजन से अलग स्टेटहुड की डिमांड होने की। समझ गए भाई? चलिए अगले आर्टिकल पे आ जाते हैं। Bolsonaro legacy will take time to undo. इसके साथ साथ एक और आर्टिकल है India China pre 1962 and now, इसको पहले देख लेते हैं। वैसे मैं बता दूं इस आर्टिकल को लिखा सुजन चिनॉय साहब ने, ये डायरेक्टर जनरल है Manohar Parrikar institute for defence studies and analysis New Delhi के। अब मनोहर पर्रिकर एनालिसिस वाले स्कूल से जुड़े हुए हैं तो कहीं ना कहीं हो सकता है थोड़ा आइडियाज आपको बीजेपी के फेवर में लगे। हालांकि देखते हैं इन्होंने क्या बोला। 2020 में गलवान में इंडियन ट्रूप्स और चाइनीज ट्रूप्स की लड़ाई हुई। फिर अरुणाचल प्रदेश अभी रिसेंटली यांग से तवांग में ये लड़ाई फिर से हुई। तो एलएसी के रिस्पेक्ट में लड़ाई है हमें यहाँ देखने को मिल रही है। अब हम कंडीशंस कंपेयर कर रहे हैं नाइनटीन सिक्सटीज़ की, उन्नीस सौ बासठ में जो जंग हुई थी, नाइनटीन फिफ्टीज़ की और आज की डेट की। नाइनटीन फिफ्टीज़ में जब इंडिया चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट उठा था तो उस समय पे जो मेन क्वेश्चन था वो क्या था? वो ये था कि जो अक्साई चिन का इलाका है ये किसका है? इंडिया अक्साई चिन का इलाका खुद क्लेम कर रहा था, चाइना भी उसे क्लेम कर रहा था, और चाइना कह रहा था कि अरुणाचल प्रदेश इंडिया का नहीं हमारा है। तो नाइनटीन फिफ्टीज़ में जो सवाल था वो ये था कि अक्साई चिन किसका है। आज की डेट में आप देख रहे हो कि अक्साई चिन इंडिया के पास नहीं रहा है, पूरे अक्साई चिन के ऊपर चाइना का राज हो चुका है, ठीक है ना। और अक्साई चिन एक तरीके से नो मैंस लैंड था, वो किसी की ज़मीन नहीं थी। तिब्बत और इंडियन मेनलैंड के बीच में आ रही थी, बंजर ज़मीन थी, चाइनीज़ ने उसको कब्जा लिया है, ठीक है ना। अरुणाचल प्रदेश हमेशा से इंडिया का था, आज की डेट में अरुणाचल प्रदेश इंडिया के पास है और ओवरऑल अक्साई चीन आपको पता है चाइना के पास है। तो अब जो बातचीत होती है वो सिर्फ इस चीज़ के आसपास घूमती है कि भाई लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे क्या हो रहा है। अक्साई चीन के बारे में हम बातचीत नहीं करते। इंडिया नाइनटीन फिफ्टीज़ में अक्साई चीन क्लेम करता था, आज भी हम क्लेम करते हैं, बट उतने वोकल नहीं है। अक्साई चीन पूरी तरीके से चाइना के हाथ में जा चुका है और चाइना उल्टा हमसे अरुणाचल प्रदेश मांगता रहता है। अभी के लिए लड़ाई और जो भी बातचीत हो रही है वो किस लिए हो रही है? लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के लिए। अब इस लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में भी बवाल है। पहले लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में जो इशू उठता था वो तो या तो दौलत बेग ओल्डी सेक्टर में उठता था या डेमचोक सेक्टर में उठता था। अब तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो लद्दाख में, उसमें देपसांग, बल्ज, गलवान, पेंगोंग, हॉट स्प्रिंग्स, हर जगह पे बवाल उठ गया है। मल्टीपल फ्रिक्शन पॉइंट्स हमें देखने को मिले हैं, बहुत सारे सॉर्ट आउट हो गए हैं। देपसांग और डेमचोक वाला तो अभी सॉर्ट आउट भी नहीं हुआ। फिर अभी जो कंपेरेटिवली पीसफुल सेक्टर माना जाता है, middle sector, middle central sector, line of actual control का, जो बाराहोती पास्चर है नॉर्थ ऑफ चमोली इन उत्तराखंड, वहाँ पे भी पिछले सात डेकेड से, पिछले सत्तर सालों से डिस्प्यूट है, वो अभी सॉल्व नहीं हुआ है, बट हाँ अभी न्यूज़ में नहीं है। फिर अरुणाचल प्रदेश में इंडिया चाइना की जो बाउंड्री लगती है वो बेसिकली नाइनटीन फोर्टीन की मैकमोहन लाइन है, वाटरशेड प्रिंसिपल्स के हिसाब से बनी हुई है, ठीक है। अब पहले क्या था, तिब्बत में टेरेन और लॉजिस्टिक्स के रिस्पेक्ट में चाइना एक एडवांटेज पे था, उन्होंने अपनी तरफ पे खूब सारे इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह को भी बना लिया था। जब इंडिया ने बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना शुरू हुआ तब चाइना ने कंप्लेन शुरू कर दी कि भाई आप क्यों बना रहे हो, खासकर तब जब चाइना अपनी तरफ पे बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर बना चुका था, अब इंडिया अपनी तरफ पे बना रहा है तो उनको परेशानी है। नाइनटीन फिफ्टीज़ में जब ये अक्साई चीन वाला इशू उठा था उस समय पे चाइना ने पूरी तरीके से अपना बायस पाकिस्तान के फेवर में नहीं दिखाया था। धीरे धीरे करके चाइना ने पाकिस्तान के साथ टेंडम में काम करना शुरू किया, कश्मीर मुद्दे को यूएन में इंटरनेशनलाइज करना शुरू किया। माओ ज़ेडोंग की जब डोमेस्टिक पॉलिसीज गड़बड़ाई तो उन्होंने इंडिया के साथ जंग छेड़ के पूरे देश की जनता का ध्यान बटाने की कोशिश की। आज की डेट में शी जिनपिंग के साथ भी ऐसा हो रहा है। शी जिनपिंग की जीरो कोविड पॉलिसी के चलते डोमेस्टिक बैकलैश देखने को मिल रहा है और शी जिनपिंग इंटरनेशनल वॉर दिखा के इंडिया के साथ एलएसी पे वॉयलेंस दिखा के अपनी जनता के सामने चीज़ों को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। फिर एंड में ऑथर यहाँ पे ओवरऑल पहले के रिस्पेक्ट में और आज के रिस्पेक्ट में मोदी गवर्नमेंट की जो वेल पावर है चाइना के साथ एलएसी पे उसको पुश बैक करने की, इसको फेवर कर रहे हैं, इसकी तारीफ सी करते नजर आ रहे हैं। वो तारीफ साफ साफ यहाँ पे नजर आ रही है। कुल मिला के बैकग्राउंड के रिश्तों की बातचीत यहाँ पे की गई है। चाइना का स्टबर्न नेचर किस हिसाब से एलएसी पे एक्ट करता है, इसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। आगे आ जाते हैं, Bolsonaro legacy will take time to undo. आपको पता होना चाहिए इस समय पे ब्राज़ील के अंदर प्रेसिडेंट बन गए हैं लुइस इनाशियो लूला दी सिल्वा, ठीक है। जो ऑफिशियल प्रेसिडेंशियल पैलेस है ब्राज़ीलिया, ब्राज़ील के अंदर, उसका नाम है पैलेशियो डी प्लेनेटो, वहाँ पे आके इन्होंने अपनी शपथ भी ले ली। और इसी बीच में आप देखोगे जो पुराने प्रेसिडेंट थे जेर बोल्सोनारो, वो ब्राज़ील छोड़ के भाग गए, यूएस में फ्लोरिडा में चले गए और अभी लंबे समय तक यहाँ आने वाले नहीं। उनको इस बात का डर है कि जो लूला डी सिल्वा है वो बोल्सोनारो के अगेंस्ट करप्शन केसेस शुरू कर सकता है, क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन शुरू करवा सकता है। कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन का मिसमैनेजमेंट किया था बोल्सोनारो ने, उसको लेके भी यहाँ पे एक इन्वेस्टिगेशन शुरू हो सकती है। बोल्सोनारो की पॉलिसीज कैसे अमीर और अमीर हो गए, गरीब और गरीब हो गए, भूखा और भूखा हो गया, ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। अब लूला डिसिल्वा का ये तीसरा टर्म है एज अ प्रेसिडेंट। इससे पहले दो बार प्रेसिडेंट रह चुके हैं, 2003 से लेकर 2010 के बीच में प्रेसिडेंट थे। अब लूला डिसिल्वा लेफ्ट विंग को बिलोंग करते हैं और कहीं ना कहीं ब्राज़ील के अंदर जो चैम्बर ऑफ डेप्यूटी और सेनेट है वहाँ पे राइट विंग ठीक ठाक मेजोरिटी में, तो राइट विंग के साथ मिल के एक लेफ्ट विंग के लीडर लूला डिसिल्वा का काम कर पाना ये अपने आप में बहुत मुश्किल होने वाला है। और ये जो राइट विंग है इसमें बहुत सारे लोग मिस्टर बोल्सोनारो की आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं, तो उनके साथ पार पा पाना ये भी अपने आप में बहुत मुश्किल आप कह लो एजेंडा है। लूला डिसिल्वा ने 2003 से लेकर 2010 में अपनी प्रेसिडेंसी के समय पे शुरू की थी एक policy, Fome zero zero hunger policy. इस पर्टिकुलर पॉलिसी के अंदर ब्राज़ील की एक बड़ी जनता पॉवर्टी से बाहर निकल गई थी, उनके पास सफिशिएंट अमाउंट में खाना आ गया था। अब बोल्सोनारो की लीडरशिप में पैंडमिक के समय पे ये पता चला एक सर्वे में कि ब्राज़ील में जो 21 करोड़ 36 लाख लोग हैं, इसमें से आधे लोगों के पास खाने का पैसा नहीं था पैंडमिक के समय पे। तो कहीं ना कहीं लूला डिसिल्वा जो भी ताकत में आए हैं, उनका ये बोलना है कि अगर एक एग्रेरियन रिफॉर्म बिल पास कर दिया जाए तो ब्राज़ील की जो हंगर की प्रॉब्लम है ना, इसको सॉर्ट आउट किया जा सकता है। तो कहीं ना कहीं ब्राज़ील सोसाइटी में क्लास, जेंडर, रेस, इन सब के नाम पे चीज़ें बटी हुई हैं। ब्राज़ील के अंदर आपको बहुत सारे लोग अफ्रीकन डिसेंट के मिल जाएंगे, इंडिजीनस कम्युनिटी के मिल जाएंगे। तो इन कम्युनिटीज़ के लिए कुछ करने के लिए, इनके लिए पॉजिटिव प्लान लाने के लिए लूला डी सिल्वा ने बना दिया new ministry of indigenous people.
ठीक है ना। ये मिनिस्ट्री ऑफ इंडिजिनस पीपल की लीडर होंगी कैरिज्मेटिक सोनिया गुजलजरा। फिर एनिएलो फ्रैंको, ये बहन है ऐसे सीनेटेड पॉलिटिशियन मैरिलो फ्रैंको की, इनको मिनिस्टर ऑफ रेशियल इक्वालिटी बनाया गया है। फिर मरीना सिल्वा को मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट बनाया गया है। सिंगर मार्गरेट मेंजेस को मिनिस्टर ऑफ कल्चर बनाया गया है। तो वुमेन को पावरफुल पोजीशन दी गई है। वुमेन को पावरफुल पोजीशन देना कहीं ना कहीं बोल्सोनारो की जो कंजर्वेटिव पैट्रियार्की वाली इमेज है ना, इसके अगेंस्ट भी वॉर है लूला डी सिल्वा का। तो लूला डी सिल्वा कहीं ना कहीं कल्चरल हार्मोनी लाने की कोशिश कर रहा है। रेसिज्म और सेक्सिज्म के नाम पे बोल्सोनारो जो भी स्टेप्स लेता था उसके अगेंस्ट यहाँ पे ओपनली एक्ट कर रहे हैं लूला डी सिल्वा। फिर लूला डी सिल्वा के फॉरेन मिनिस्टर हैं मौरो विएरा, जो कि एक वेटरन डिप्लोमेट है, ठीक है ना। इससे पहले उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है। तो कुल मिला के ओवरऑल लूला डी सिल्वा क्या क्या कर रहे हैं बोल्सोनारो की लेगेसी को ओवरटर्न करने के लिए, उसके कंजर्वेटिव एटीट्यूड को हटाना, इन्वायरमेंट की तरफ अपने आप को और रिस्पॉन्सिबल दिखाना, लोगों तक खाना पहुंचाना, ठीक है ना, अमीरों की दौलत एक लिमिट से ज़्यादा कंसंट्रेट नहीं होने देना, इस प्रकार के बहुत से स्टेप्स यहाँ पे लूला डी सिल्वा ओपनली लेते हुए नजर आ रहे हैं। एक और चीज़ यहाँ पे होने वाली है, बहुत सारी कंट्रीज ये सोच रही हैं कि यूक्रेन वॉर में यूएस पोजीशन को आप फॉलो करो और कहीं ना कहीं एक एंटी रशियन स्टांस बनाओ, लेकिन ग्लोबल साउथ की अभी ऐसी कोई कंट्री सामने नहीं आई है जिसने ओवरऑल रशिया को कड़े शब्दों में निंदा की हो। तो शायद ब्राज़ील वो पहली कंट्री होगी लूला डी सिल्वा के अंदर जो कड़े शब्दों में, तो शायद लूला डी सिल्वा ब्राज़ील में वो लीडर बनेंगे ग्लोबल साउथ के जो ओपनली रशिया के अगेंस्ट बात करेंगे यूएस की लाइन के हिसाब से यूक्रेन वॉर में, लेकिन चाइना के साथ अपने रिश्तों को सुधारने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे लूला डी सिल्वा हो सकता है जल्दी ही चाइना की एक विजिट भी करें। तो ये सारी बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई गई हैं। ब्राज़ील की society economic political social lines पे बटी हुई है। बोल्सोनारो ने जो फिशर्स पैदा किए हैं उनको भरना लूला डी सिल्वा के लिए इतना आसान नहीं होगा। जो कुछ भी बोल्सोनारो करके गया है उसको अंडू करने में समय लगेगा। लेट्स सी इसको किस प्रकार से लूला डी सिल्वा टैकल करते हैं। So thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग से लेक्चर कर लीजिएगा। आई होप आपको लेक्चर पसंद।